नमस्कार फ्रेंड्स, आज हम तुला लगन के जातकों के लिए अक्टूबर का महीना कैसा रहेगा इसके विषय में चर्चा करेंगे। और वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले आपसे वही रिक्वेस्ट है कि जो लोग मेरे चैनल में नए हैं प्लीज़ सब्सक्राइब द चैनल और एक बेल आइकन है उसे प्रेस कर दें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशंस मिलती रहे। तो चलिए सबसे पहले हम देख लेते हैं तुला लगन वालों के लिए जो लग्नेश है शुक्र, वो वर्तमान में बारहवें भाव में नीच राशि का हो गया है, कन्या राशि में गया है, तो यहाँ पर लग्नेश नीच का हो गया है। अब नीच का होने पर यह सारे परिणाम आपको नीच के नहीं देगा, कुछ अच्छे परिणाम भी यहाँ पर तुला लगन वालों को, जिनको शुक्र की दशा, अंतर्दशा और प्रत्यंतर दशा चल रही होगी, उस हिसाब से देखने को मिलेंगे। एक तो पहले सबसे पहले आप समझ लीजिए कि बारहवें भाव में शुक्र नीच का हुआ है, तो इस समय वर्तमान में जो आपका व्यय होने वाला है, जो खर्चा होने वाला है, वो किसी महिला मित्र पर होना है या आपकी पत्नी है, उस पर धन व्यय होता हुआ नजर आएगा। चाहे उसको आप गिफ्ट देते हैं या चाहे आप उसकी हेल्थ का कोई इशू है, तो वहाँ पर इस तरह की चीज़ें आपको इस महीने देखने को मिल सकती है। और लेडी लक की बात करें तो लेडी लक आपका बिल्कुल भी साथ नहीं देगा, आपको अपने लेवल पे एफर्ट डालना पड़ेगा आपके स्पाउस की तरफ से, या लेडी लक आपका साथ देने वाला नहीं है। और वहीं पर आपको ख़ास तौर से ध्यान देना है कि बेडरूम में कोई झगड़ा नहीं करना है, क्योंकि नीच का शुक्र बारहवें भाव में गया है तो हमारा जो शयन कक्ष होता है वहाँ पर व्यक्ति इन स्थितियों में झगड़ा करता है, तो आप झगड़ा करने से परहेज करें, धन का अपव्यय बिल्कुल ना करें। और परिवार में कोई इस तरह से कोई चीज़ें दिखाई दे रही कि कोई नुकसान हो सकता है परिवार के आ, किसी भी तरह से, तो परिवार में कोई नुकसान के लिए आप थोड़ा सा तैयार रहें। और विदेशों में जो कार्य करते हैं या विदेश से कोई जिनका कोई संबंध है, जो कार्य हैं, वहाँ पर उन संबंधी कार्यों में थोड़ी बहुत यहाँ पे रुकावटें, अड़चने इस महीने आपको देखने को मिल सकती हैं। तो इस समय आप अगर उसका थोड़ा सा आध्यात्मिक अपने मन को प्रवृत्त करें अध्यात्म के मार्ग पर, स्पिरिचुअलिस्टिक ग्रोथ के लिए, क्योंकि ये बहुत अच्छा समय है। और जिनका विवाह योग्य समय है तो किसी अमीर स्त्री से, रिच वुमेन से शादी या कहीं ना कहीं आप सेलिब्रेशन आपसे, मतलब आपके घर में कोई ना कोई सेलिब्रेशन होगी जो विवाह संबंधी चीज़ों में होगी। और आपका अगर आपका विवाह होना है तो किसी अमीर लेडी से आपका विवाह का चांस यहाँ पर बन रहा है। और विवाह के बाद फिर विदेश जाने के अवसर भी या सेटल होने के लिए भी यहाँ पर शुक्र आपको पूर्ण रूप से मदद करेगा। और क्रिएटिविटी, क्रिएटिव, क्योंकि शुक्र जो होता है वो क्रिएटिविटी का कारक होता है, तो क्रिएटिव फील्ड से जो लोग जुड़े हैं, जैसे आपका एक्टिंग है, सिंगिंग है, म्यूज़िक वाले हैं या डांस वाले हैं, स्पोर्ट्स से रिलेटेड जो लोग जुड़े हुए हैं, आर्किटेक्ट का काम करते हैं, उन सभी को जो है वो लाभ की स्थितियाँ शुक्र बारहवें भाव में दिलाता हुआ नजर आएगा। और इस समय जो ख़ास तौर पर जो कोई फीमेल एक्ट्रेस है उसको थोड़ा सा कष्ट यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि अगर हम इसको मुंडेन लेवल पर बात करें तो कोई जो महिला एक्ट्रेसेस है, फीमेल एक्ट्रेस है, उसको इस महीने जो है अक्टूबर में आ, कोई ट्रबल यहाँ पर मिल सकता है, क्योंकि शुक्र की स्थिति अच्छी नहीं है। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं जिनको सूर्य की दशा, अंतर्दशा और प्रत्यंतर दशा चल रही होगी। तो सूर्य भी इस वक्त नीच राशि का होकर के आपके लगन में बैठा हुआ है, तो यहाँ पर विवाह के बाद जो है वो भाग्य उदय के चांसेस यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं, क्योंकि सप्तम भाव पर इसकी उच्च की दृष्टि पड़ रही है सूर्य की, तो विवाह के बाद भाग्य उदय के चांसेस यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं। और सूर्य नीच का हुआ है तो यहाँ पर इलेवेंथ हाउस का लॉर्ड नीच का हुआ है, तो कहीं ना कहीं जो है वो आपके जो आपका जो नेटवर्किंग सर्कल है, आपके मित्र हैं, आपके फ्रेंड्स हैं, उनका सहयोग या बड़े भाई बहन हैं, उनका सहयोग आपको बिल्कुल भी इस महीने प्राप्त होने वाला नहीं है। और उसकी वजह से हो आपकी ईगो हर्ट होगी, आपका अहम यहाँ पे टूटता हुआ नजर आ रहा है और आपके आत्मविश्वास में, सेल्फ कॉन्फिडेंस में भी यहाँ पे कमी होने वाली है, जिनको सूर्य की दशा, अंतर्दशा या प्रत्यंतरदशा चल रही होगी। तो इस समय जो है आप इस समय का जो उपयोग आप कर सकते हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों से आप मेल जोल बढ़ाइए, उनके साथ घुलिए मिलिए, और यही घुलना मिलना, उनसे बात करना जो है वो आपके कॉन्फिडेंस को बढ़ाएगा, आपके आत्मविश्वास को यहाँ बढ़ाएगा जब आप लोगों से बात करेंगे, और वहीं से ही आपके धन लाभ के अवसर भी पैदा करेगा। और इस समय गुप्त धन प्राप्त होने की स्थिति भी बनती हुई नजर आ रही है, क्योंकि अष्टम भाव का स्वामी लगन में गया है तो गुप्त धन प्राप्त हो सकता है। और उसके अलावा जिनका बिजनेस या कॉमर्स है या, या कोई क्रिएटिविटी का काम है, उन सभी चीज़ों से धन लाभ की स्थितियाँ बनती हुई नजर आ रही है। और क्योंकि लगन पर गया है तो जो ये धन हो का व्यय, आपका व्यय भी करवाएगा, तो आप अपने स्वास्थ्य पर आप जितना एक्सपेंडिचर करते हैं, सेल्फ केयर पर जितना पैसा आप खर्च करते हैं, या आपका पैसे का व्यय इन चीज़ों पर ज़्यादा होता हुआ नजर आएगा। और दूसरों पर जो है वो इस महीने कहीं ना कहीं आपको आश्रित रहना पड़ सकता है, क्योंकि आपका आत्मसम्मान बहुत ज़्यादा कम होता हुआ नजर आएगा। और सरकार की तरफ से कोई समस्या यहाँ देखने को मिल रही है या बॉस की तरफ से भी परेशानी आपको झेलनी पड़ सकती है, जिनको सूर्य की दशा, अंतर्दशा या प्रत्यंतरदशा चल रही होगी। उसके बाद हम बात कर लेते हैं मंगल ग्रह की। मंगल आपके अष्टम स्थान में है, तो अष्टम स्थान में मंगल वृषभ राशि में है, टॉरस साइन में है। और टॉरस साइन की वजह से जो लोग मेकअप आर्टिस्ट हैं, ब्यूटिशियन का काम करते हैं, या टैटू आर्टिस्ट हैं, या हेयर ड्रेसर्स हैं, क्योंकि मंगल जो है वो चीज़ों का आप समझिए कुछ निर्माण करता है उसको, और वहाँ पे जो टॉरस साइन है वो सुंदरता शुक्र का स्थान है, तो वहाँ पर उस चीज़ में थोड़ा सा ग्लैमर को लेकर के आता है, तो इसीलिए से हेयर ड्रेसर का काम है। और टॉरस जो होता है वो साइन वैसे भी फेस का होता है, हमारा मुंह जो होता है कालपुरुष कुंडली में वृषभ साइन से देखा जाता है। तो जो ब्यूटी है, फैशन डिज़ाइनिंग का कोर्स है, और क्योंकि खाने का भाव भी टॉरस के पास ही है, तो यहाँ पर कुकिंग का जिनका काम है, इस रेस्टोरेंट का बिजनेस है, ठीक है, उनके लिए बहुत अच्छा समय है। मंगल की दशा, अंतर्दशा या प्रत्यंतरदशा उनको बहुत ज़्यादा लाभ लेकर के आएगा।
और यहाँ पर कहीं ना कहीं आप स्त्रियों से, गर्ल्स से या लेडीज़ के साथ जो है वो आप बुरा व्यवहार करते हुए नजर आएंगे या उनके प्रति स्ट्रिक्टनेस ज़्यादा आपके व्यवहार में देखी जाएगी, क्योंकि अष्टम भाव में गया है, बुरा हाउस है वहाँ पर। और उसी के साथ साथ जैसे मैंने पहले कहा कि जो फैशन डिज़ाइनर्स हैं, मॉडल्स हैं और जिनका काम मार्केटिंग का काम है, एडवर्टीज़मेंट का काम है या ग्रीटिंग कार्ड्स का काम का है, टॉयज़ का काम है, खेल जो बच्चों के खिलौने हैं और ब्यूटी कॉस्मेटिक प्रोडक्ट्स का काम है, इन सभी को ये मंगल की दशा, अंतर्दशा और प्रत्यंतर दशा बहुत अच्छे परिणाम यहाँ लेकर के आएगी, क्योंकि मंगल आपके द्वितीय भाव का स्वामी बनता है और सप्तम भाव का स्वामी बनता है और अष्टम पे जाने की वजह से थोड़ा सा आपके स्पाउस या पार्टनर के स्वास्थ्य में हानि यहाँ पर दर्शा रहा है। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं जिनको बुध की दशा, अंतर्दशा या प्रत्यंतर दशा चल रही होगी, तो बुध आपका उच्च की स्थिति में बारहवें भाव में अपनी कन्या राशि में बैठा हुआ है। तो बुध को आप जानते हैं कि मैसेंजर ऑफ गॉड कहा जाता है, देवताओं का दूत बुध को कहा गया है, क्योंकि कम्युनिकेशन के इस जितना भी पोर्टफोलियो इनके पास है, तो यहाँ पर विदेश के में भाग्य उन्नति के पूरे पूर्ण चांसेस बन रहे हैं। जो लोग बाहर गए हुए हैं, विदेश में जो बसे हुए हैं हमारे भारतीय, उनके भाग्य में बढ़ोतरी यहाँ पे करता हुआ नजर आ रहा है। और बाहर के साथ अगर आपके कोई रिलेशनशिप्स हैं, बाहर के किसी व्यक्ति के साथ या किसी संस्था के साथ, तो वहाँ पर उन रिलेशनशिप से आपको लाभ मिलेगा या बुध की स्थिति, और, और आपके संबंध भी बाहर किसी व्यक्ति से ऐसे बनते हुए नजर आ रहे हैं। और वर्तमान समय में आपका खर्च जो होने वाला है वो यात्राओं पर खर्च होगा, क्योंकि नवम भाव का स्वामी है तो धर्म हो गया या तीर्थ यात्राओं पर खर्चा हो सकता है। और बुध जो कारक है वो हमारी इंटेलिजेंट का कारक होता है और हमारी हैंड राइटिंग को भी बरकरी के द्वारा देखा जाता है। तो इन सभी चीज़ों की वजह से जो है आप धन अर्जित करते हुए नज़र आ रहे हैं। और पिता के साथ थोड़े से संबंध खराब चल आपको दिखाई देंगे, उनके सब संबंध थोड़े ख़राब हो गए हैं। और बारहवें भाव में जाकर के बुध उच्च का हुआ है तो आपकी इस समय वर्तमान में आपकी इंट्यूटिव पावर, जो सोचने की क्षमता है, वो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग इस समय नज़र आ रही है। और अगर आप अपने आप से कोई संवाद इस समय करते हैं तो आपके अंतरात्मा से आपको बहुत क्लियर मैसेज यहाँ पर आपको प्राप्त होगा, या आप कहें तो सही आपको डायरेक्शन या सही दिशा जो है वो आपको अंतर्मन से इस समय प्राप्त हो सकती है। और बारहवें भाव में बुध उच्च का हो गया तो आपको बहुत ज़्यादा बोल्ड बना देगा, मतलब बहुत ज़्यादा आप आपके अंदर जो है वो डर बिल्कुल ख़त्म कर देगा। आप बहुत उत्तेजित या अग्रेसिव नज़र आ रहे हैं, बोल्डनेस आपके अंदर बढ़ती हुई नज़र आ रही है। और इस समय आप ख़ास तौर पर कोई आपका डॉक्यूमेंट साइन करना है, कागज़ पर साइन करना है या कागज़ पे कुछ आ, मेल करना है या कुछ भी करना है, तो आप उसको बहुत सावधानी पूर्वक कीजिए, क्योंकि बुध यहाँ पर आपको कहीं ना कहीं धोखे में डाल सकता है कागज़ संबंधी कार्यों में। और बात करते हैं जिनको गुरु की दशा, अंतर्दशा या प्रत्यंतर दशा चल रही होगी, तो गुरु आपके छठे भाव में बैठा है।
और यहाँ पर बच्चों की एजुकेशन में आपको थोड़ी सी कहीं ना कहीं इसकी वजह से दिक्कतें यहाँ दिखाई दे रही हैं। जो स्टूडेंट्स हैं उनको एजुकेशन में ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी, तभी तो आपको जो है वो मार्क्स यहाँ पे कम आते हुए नज़र आ रहे हैं। आपके जो प्रतिद्वंदी हैं, कॉम्पिटिटर्स हैं, वो आपसे ज़्यादा जो है वो आप पे हावी होते हुए वर्तमान में नज़र आ रहे हैं। और यहाँ कहीं ना कहीं बृहस्पति की छठे भाव में जो स्थिति है वो व्यक्ति को प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस दिलाती है। जो जो समाज में जिस तरह से रहते हैं उसका प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस आपको यहाँ मिलेगा, क्योंकि सर्विस का साइन होता है छठे भाव में। और यहाँ पे गुरु आपको नौकरी दिला सकता है, नौकरी पर लगा आपको लगा देगा। और उसके अलावा जो अगर आपके पास जो आपके अधीनस्थ कर्मचारी है, सबॉर्डिनेट्स है या आपके जो सर्वेंट्स है, उनकी पूर्ण रूप से सहायता, आपकी पूर्ण मदद वहाँ करते हुए नजर आ रहे हैं। और वर्तमान में अगर आप कोई तुला लगन वाले जिनको गुरु की दशा, अंतर्दशा है, प्रत्यंतर दशा है, वो कोई नया स्टाफ रखना चाहते हैं, किसी व्यक्ति को हायर करना चाहते हैं, तो उसके लिए बहुत उत्तम स्थिति बन, बनी हुई है। बिजनेस को फैलाना चाहते हैं, उसके लिए गुरु बहुत अच्छी स्थिति में यहाँ बैठा हुआ है। और यहाँ पर इस समय जो है गुरु आपको अपने शत्रुओं पर भी विजय दिलाएगा। यहाँ शत्रु जो है वो आपके साथ मित्रतापूर्ण व्यवहार करते हुए नजर आएंगे, क्योंकि छठे भाव में जो है वो शत्रु भाव में गुरु गया है। और यहाँ पर आपको माता को कष्ट दिखला रहा है, माता की तरफ से चिंताएं बनी हुई हैं। और कार्यस्थल पर आपको जो है वो हार्ड वर्क करना पड़ेगा, मेहनत करने के लिए गुरु, क्योंकि यहाँ पे आपके छठे घर में गया है तो मेहनत करनी पड़ सकती है। और विदेश से भी लाभ तभी आपको प्राप्त होंगे जितना आपको संघर्ष यहाँ पर ज़्यादा करने को कर, करेंगे, उतना ही आपको विदेशों से भी लाभ यहाँ मिलता हुआ नजर आएगा। उसके अलावा आपको जो है यहाँ पर आपकी जो छोटी आंत है, स्मॉल इंटेस्टाइन है, उसमें कहीं ना कहीं गुरु की स्थिति कोई ना कोई रोग उत्पन्न करती हुई नजर आ रही है। तो अपने स्वास्थ्य का पूर्ण रूप से ध्यान रखें। और जिनका प्रोफेशन डॉक्टर है या एडवोकेट्स हैं, वकील हैं, उनको लाभ की स्थिति यहाँ पर गुरु की छठे भाव में बनी हुई है। वो बिजनेस में बहुत ज़्यादा पैसा कमाते हुए नजर आ रहे हैं। यात्राओं का योग यहाँ दिखलाई दे रहा है। और छोटे भाई बहनों का सहयोग वर्तमान में आपको कम ही प्राप्त होता हुआ नजर आएगा। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं जिनको शनि की दशा, अंतर्दशा या प्रत्यंतर दशा चल रही होगी, तो शनि आपके चतुर्थ स्थान में है। तो यहाँ पर माता का सुख पूर्ण रूप से आपको मिलेगा, माता की तरफ से परेशानी कोई नहीं आने वाली है, क्योंकि पंचम भाव का स्वामी चतुर्थ में गया है तो राजयोग का एक तरह से यहाँ पे निर्माण करता हुआ नजर आ रहा है। और जो जिनका लैंड से या हाउस प्रॉपर्टी का काम है, उसको बहुत ज़्यादा लाभ की स्थिति बन रही है। और अगर आप खरीदने की, मकान या ज़मीन खरीदने की प्लानिंग कर रहे हैं, तो शनि यहाँ पे आपकी पूर्ण रूप से उस कार्य में मदद करेगा। चतुर्थ भाव हमारे प्लेस ऑफ रेस्ट होता है, सुख स्थान जहाँ हम आराम करते हैं। तो यहाँ पर आराम करने का मतलब है आप स्वयं व्यक्ति काम नहीं करेगा, वो दूसरों से काम कराएगा और आप आराम से अपनी चेयर पे जो है वो उन पे जो है वो ऑर्डर या उनको मैनेज करते हुए नजर आएंगे। तो उस समय वर्तमान में आप अच्छे से लोगों को मैनेज करते हुए नजर आ रहे हैं, लीडरशिप पोजीशन आपको मिलती हुई नजर आएगी। और यहाँ अच्छा भोजन हो गया, कपड़े हो गया, गाड़ी है, फर्नीचर है, या रियल एस्टेट का जिनका काम है या होम बेस्ड जो भी प्रोडक्ट बनाते हैं डेकोरेशन का, उन सभी को यहाँ लाभ यहाँ पर शनि की स्थिति दिलाती हुई नजर आ रहा है। और यहीं कहीं ना कहीं शनि चतुर्थ भाव में दशम पर देखने की वजह से दशम हाउस में आपको कहीं ना कोई स्टेटस दिला रहा है, कोई हायर पोजीशन आपको यहाँ प्राप्त होती हुई नजर आएगी, चाहे वो आपको पॉलिटिकल पावर हो या कोई स्टेटस आपका आपके समाज में या आपके ऑफिस में नई पोस्ट या नई रिस्पॉन्सिबिलिटी आपको शनि की स्थिति दिलाता हुआ नजर आ रहा है। और जो लोग मार्केटिंग का काम करते हैं वो उनको भी यहाँ लाभ की स्थिति शनि दिलाता हुआ नजर आएगा। उसके बाद शनि क्योंकि यहाँ पर वर्तमान में धनिष्ठा नक्षत्र में है और धनिष्ठा नक्षत्र मंगल का ही नक्षत्र है, तो जो कंस्ट्रक्शन का जिनका कार्य है, सिविल इंजीनियरिंग से जिनका बिजनेस है, जो मक, ज़मीन या मकान की खरीद फरोख्त करते हैं या रिस्ट्रक्चर करते हैं, उनके लिए बहुत अच्छा होने वाला है। और वर्किंग और क्योंकि रिक्रूट अगर आपने एम्प्लॉयज़ को रिक्रूट करना है या रिक्रूटिंग करने वाला जो है, क्योंकि वर्किंग आपका जो कुंभ लगन होता है या कुंभ साइन होता है, वो रिक्रूटिंग वर्किंग क्लास को रिप्रेजेंट करता है। तो मूल त्रिकोण जो है उसकी राशि शनि की कुंभ राशि है, तो यहाँ पर जो है वो जो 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 लोगों को कार्य पर रखते हैं, जो एम्प्लॉयज़ को रिक्रूट करते हैं, उनको भी यहाँ पर शनि की स्थिति बहुत ज़्यादा लाभ दिलाती हुई नजर आ रही है। बात करते हैं छाया ग्रह राहु की, तो राहु आपके सप्तम भाव में है और राहु ऐसा प्लेनेट है जो हमारे ऑब्सेशंस को बढ़ा देता है, हमारी इच्छाओं को जो है बहुत ज़्यादा प्रज्वलित कर देता है, उसकी अग्नि को। और राहु जहाँ भी बैठता है वो उस भाव संबंधी चीज़ों, वो हमारे जीवन का एक मिशन बन जाता है कि उस कार्य को करने के लिए व्यक्ति हर हर तरह की जुगाड़ या तिगड़म लड़ाता है। तो यहाँ पर अष्टम भाव में, सप्तम भाव में आपके राहु बैठा है, लेकिन सप, सप्तम भाव का स्वामी मंगल अष्टम भाव में गया है। तो यहाँ पर आपकी रिस्क टेकिंग वाले जितने भी काम हैं उन सभी में आपको लाभ यहाँ पर राहु दिलाता हुआ नजर आएगा। और जैसे कि आप गैम्बलिंग करते हैं, स्पेकुलेशन है, स्पोर्ट्स में बैटिंग है, खेल में आप पैसा कहीं लगा रहे हैं, उन सभी में आपको लाभ होता हुआ नज़र आ रहा है। और सप्तम भाव व्यापार का होता है, ट्रेड का होता है, तो यहाँ पर व्यापार से भी आपको लाभ की स्थिति राहु की वजह से बनी हुई है। और जिस जो भी रिस्क के स्पोर्ट्स हैं, जैसे कि व्हीकल रेस है, गा, गाड़ियों की रेस है, इन सभी में भी क्योंकि मंगल जो है वो फास्टनेस का काम है, तेज़ी का काम है, तो रेसिंग मोटर रेस है, तो वहाँ पर आपको राहु की दशांतर दशा, प्रत्यंतर दशा, इन सभी व्यवसायों में लाभ दिलाता हुआ नजर आएगा। बात करते हैं हम केतु की। केतु आपके लगन में बैठा हुआ है, शुक्र सूर्य के साथ बैठा हुआ है, तो फर्स्ट हाउस में है लिब्रा साइन, जो हम जानते हैं तुला जो साइन होता है वो रिलेशनशिप का साइन होता है। सो यहाँ पर जो आपका है आपके अंदर जो है वो रिलेशनशिप बढ़ाने की तड़प इस समय बनेगी। आप लोगों से मिलना चाहेंगे और लोगों से इंटरेक्ट करना चाहेंगे, लेकिन यहाँ पर कहीं ना कहीं ये दाम्पत्य जीवन में संतोष फैलाएगा आपके, वो रिलेशनशिप को ख़राब करेगा और वर्तमान में बहुत ज़्यादा डिवोर्स यहाँ पे देखने को मिलेंगे। जब तक केतु यहाँ पर अठारह महीने के लिए गोचर कर रहा है तो इन जनरल आप देखेंगे बहुत ज़्यादा डिवोर्स की कंडीशंस बनती हुई नज़र आ रही हैं। और शत्रुओं के साथ भी आपके जो है इंटरेक्शन यहाँ पे होगा या उनके साथ झड़प हो सकती है, शत्रुओं के साथ फाइट हो गया, एग्रेशन हो गया। और लिब्रा साइन जो होता है वो सबको बराबर बांटने का, तुला जो तराजू है वो सबको बराबर बांटने का काम करता है, सबके साथ समरसता रखता है। लेकिन केतु के यहाँ आने पर व्यक्ति में एक तरह से कट्टरता आ जाती है, वो एक तरफ चलता है, अपनी ही बात रखता है, तो कट्टरता यहाँ पे व्यक्ति में ज़्यादा देखने को मिल सकती है। और केतु जो होता है हर चीज़ की रूट पे जाता है, जड़ पे जाने की कोशिश करता है। तो इसलिए जिनका प्रोफेशन मैकेनिकल इंजीनियरिंग से है या पावर इंजीनियरिंग से है या न्यूक्लियर साइंटिस्ट है या आपका एरोप्लेन इंडस्ट्रीज़ है, एरोप्लेन इंजीनियर्स हैं, उन सभी के लिए बहुत अच्छा है। और अगर आप जो है वो किसी के साथ संबंध बनाना चाहते हैं, इंटरेक्शन करना चाह रहे हैं ताकि आपके संतान प्राप्ति हो सके, तो उसके लिए वर्तमान में जो है वो बहुत उत्तम स्थिति है केतु की। तो आपके लिए अगर आप इस तरह से प्लान करते हैं केतु की दशा अंतर्दशा में, तो जो दंपति जिनका विवाह भी हुआ है तो संतान प्राप्त कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। If you like the video please subscribe the channel. Thanks for watching the video.